22 जनवरी को होने वाले रामलला प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम का निमंत्रण अस्वीकार करने के बाद कांग्रेस के नेता ही पार्टी पर हमला बोल रहे हैं। अब पार्टी आलाकमान के इस निमंत्रण के अस्वीकार करने पर प्रमोद कृष्णम ने हमला बोला है। उन्होंने कहा कि पार्टी को राम का निमंत्रण स्वीकार करना चाहिए था, यह बेहद ही दुर्भाग्यपूर्ण है। प्रमोद कृष्णम ने कहा कि पार्टी को इस निमंत्रण को स्वीकार करना चाहिए था, इस निमंत्रण के लिए उन्हें आभार देना चाहिए था। उन्होंने कहा कि नेतृत्व अपने इस फैसले पर दोबारा विचार करे, यह करोड़ों हिंदुओं और जनमानस के भावनाओं की बात है। कांग्रेस ने कहा कि वह रामलला के दर्शन करने जाएंगे। वहीं प्रदेश कांग्रेस नेताओं के दर्शन करने जाने की बात पर उन्होंने कहा कि अयोध्या में तो 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, तो वे किसके दर्शन करने जा रहे हैं, यह तो उन नेताओं से ही पूछा जाना चाहिए। इसी को लेकर राजस्थान के प्रदेश कांग्रेस कमेटी के चीफ गोविंद सिंह डोटासरा ने भी बीजेपी को आड़े हाथों लिया है। एक बयान में उन्होंने बताया कि बीजेपी वालों ने अयोध्या में ram mandir को ही अपना कार्यालय बना रखा बना रखा है। भगवान राम के देश में कई करोड़ों लोगों की आस्था जुड़ी हुई है। आपको बता दें कि कांग्रेस की टॉप लीडरशिप में अयोध्या के रामलला की प्राण प्रतिष्ठा समारोह का न्योता ठुकरा दिया है। ये साफ कर दिया है कि कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी, कांग्रेस के वर्तमान अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और लोकसभा में कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी, इनमें से कोई भी 22 जनवरी को अयोध्या नहीं जाएगा। तीनों नेताओं ने ये बात, ये फैसले लेने में दो हफ्ते से ज्यादा का वक्त लगा दिया। पार्टी के महासचिव और कम्युनिकेशन चीफ जयराम रमेश ने जो पत्र जारी किया, उस पत्र के मुताबिक पिछले महीने कांग्रेस अध्यक्ष और राज्यसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे, कांग्रेस संसदीय दल की अध्यक्ष सोनिया गांधी और लोकसभा में पार्टी के नेता अधीर रंजन चौधरी को 22 जनवरी 2024 को अयोध्या में आयोजित होने वाले ram mandir के उद्घाटन समारोह में शामिल होने का निमंत्रण पत्र मिला था। भगवान राम की पूजा अर्चना करोड़ों भारतीय करते हैं। धर्म मनुष्य का व्यक्तिगत विषय रहा है, मगर बीजेपी और आरएसएस ने वर्षों से अयोध्या में ram mandir को एक राजनीतिक परियोजना बना दिया है। स्पष्ट है कि एक अर्धनिर्मित मंदिर का उद्घाटन केवल चुनावी लाभ उठाने के लिए ही किया जा रहा है। 2019 के माननीय सर्वोच्च न्यायालय के इस फैसले को स्वीकार करते हुए एवं लोगों की आस्था का सम्मान में मल्लिकार्जुन खड़गे, सोनिया गांधी और अधीर रंजन चौधरी बीजेपी और आरएसएस के इस आयोजन के निमंत्रण को ससम्मान अस्वीकार करते हैं। ऐसे में पार्टी के नेताओं ने पार्टी के खिलाफ हल्ला बोल दिया है। अब देखने वाली बात यह होगी कि पार्टी के नेताओं द्वारा कांग्रेस के ram mandir के निर्माण को ठुकराने पर बयानबाजी को पार्टी आलाकमान किस तरह लेते हैं। क्या congress ram mandir प्राण प्रतिष्ठा में पहुंचेगी नहीं, या ये देखने वाली बात होगी।